तो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आज की ये वीडियो मैंने आप लोगों की मांग के ऊपर रखी है। तो हाँ बिल्कुल, आज की वीडियो होने वाली है पोकेमॉन स्वॉर्ड एंड शील्ड के ऊपर, जिस सीरीज का असलियत में नाम पोकेमॉन जर्नीज है। अब मुझे नहीं पता पोकेमॉन कंपनी के बीच क्या लफड़ा चल रहा है, पता नहीं क्यों उन लोगों ने इस सीरीज का नाम पोकेमॉन स्वॉर्ड एंड शील्ड नहीं रखा बल्कि पोकेमॉन जर्नीज रख दिया। तो भाई इसका मतलब ये साबित होता है कि इस बार ये कुछ नया करना चाहते हैं, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा कि इन्होंने इस सीरीज के अंदर क्या क्या नया करा है। तो चलो यार अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो आप लोगों का यही था कि क्या Serena और Greninja वापस आएंगी इस सीरीज के अंदर। तो देखो यार बात ऐसी है, Serena के आने के साठ परसेंट चांसेस हैं, क्योंकि जब भी ऐश कोई सी नई सीरीज में होता है तो उसमें कोई ना कोई पुरानी पोकी गर्ल को दिखाते हैं। ये ये अलग बात है इन्होंने एक्स वाई की सीरीज में किसी को नहीं दिखाया। वैसे यार ये पोकेमॉन कंपनी वाले आयरस के साथ बहुत ही ज्यादा भेदभाव करते हैं, लेकिन आयरस के अलावा जितनी भी लड़कियां हैं जो ऐश के साथ सफर कर चुकी हैं वो कम से कम दोबारा एक बार तो ऐश से मिलने आई हैं। तो इस बार हम होप कर सकते हैं कि Serena आए, क्योंकि अब ये मिस्टी को भी दिखा चुके हैं सन एंड मून के अंदर, और फैंस बहुत ज्यादा चाहते हैं कि इस सीरीज में Serena आए, तो ये फैंस की मांग पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। तो जहां तक मुझे लगता है चार से छह महीने तो वो नहीं आने वाली है, लेकिन चार से छह महीने के बाद वो दिखा सकते हैं, क्योंकि वो टाइम उनके एक सीजन खत्म करने का है और दूसरा सीजन स्टार्ट करने का है। और ऐसे टाइम पे पोकेमॉन कंपनी वाले कुछ ना कुछ तो बहुत तगड़ा दिखाते ही हैं, और अगर चार या छह महीने बाद ऐसा नहीं होता है तो उसके आने वाले वक्त में भी हो सकता है। लेकिन यार इस बात की गारंटी नहीं है कि जब उसके मिलने का टाइम आएगा तो वो Serena से मिलवाएंगे या फिर कोई दूसरी पोकी गर्ल से। तो यार मेरी तरफ से Serena के आने के साठ परसेंट चांसेस हैं। और अब बात करूँ तो मैं Greninja की, तो Greninja के ऐश से वापस मिलने के बहुत ही ज्यादा कम चांसेस हैं, क्योंकि अगर आपको याद हो कि ऐश ने Greninja किस वजह से छोड़ा था तो उसकी वजह ये थी कि जायगार्ड को पूरे पाँच सौ सालों तक सोना था, तो जब वो सोए तो उसकी कोई रक्षा करे, इसीलिए ऐश ने उसकी रक्षा करने के लिए अपने Greninja को छोड़ दिया था। इसीलिए मुझे नहीं लगता कि Greninja जायगार्ड की रक्षा को छोड़कर ऐश से मिलने आएगा। तो मेरी तरफ से Greninja के आने के बीस परसेंट चांसेस हैं। और अगर मैं बात करूँ चारिज़ार्ड की, तो वो ऐश के साथ हमें काफी सारे रीजन में दिखा है, तो ऐश उसे इस रीजन में भी बुला सकता है। तो चारिज़ार्ड के आने के अस्सी परसेंट चांसेस है मेरे हिसाब से। तो ये वाला टॉपिक यहीं पे खत्म होता है। ये वाला टॉपिक छोटा सा था, इसलिए मैंने सोचा कि जितने भी टॉपिक मैंने वोट करने के लिए डाले थे उन सभी को ले लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा अगला टॉपिक आता है कि ऐश कौन कौन से पोकेमॉन गैलार रीजन में पकड़ेगा। अब देखो यार ये सवाल कुछ ऐसा हो गया कि मतलब तुम मुझसे पूछ रहे हो कि कोरोना वायरस कब खत्म होगा।
<laughs>
और ये भविष्य की बात मैं बिल्कुल नहीं बता सकता, लेकिन मैं अपना अंदाज़ा ज़रूर दे सकता हूँ कि ये ये पोकेमॉन वो पकड़ेगा। तो अभी तक जो ऐश ने पोकेमॉन पकड़े हैं उन पोकेमॉन का नाम है ड्रैगनाइट, रियोलू, गेंगार और अपना पिकाचू, और साथ में वो एक और पोकेमॉन पकड़ सकता है आने वाले एपिसोड में। तो जहाँ तक लोगों को लग रहा है वो सोबल है। तो अगर मैं बात करूं इस सीरीज में ऐश का बॉन्ड सबसे ज्यादा किसके साथ बनेगा, तो अगर रियोलू इवॉल्व हो जाता है तो वो लुकारियो में बदल जाएगा, और अगर ऐश और लुकारियो की टीम बनती है तो ये बॉन्ड अब तक का सबसे बेस्ट बॉन्ड होगा। ये तो भाई एक ऐसा हो जाएगा जैसे हमारा एक सपना कंप्लीट हो रहा है, क्योंकि ऐश और लुकारियो को सभी लोग एक साथ देखना चाहते हैं। लेकिन अभी प्रेजेंट की बात करूं तो ऐश की ड्रैगनाइट के साथ बहुत ज्यादा जम रही है। आपने देखा ही होगा जब उन्होंने मैच जीता था तो वो दोनों एक साथ कितने अच्छे लग रहे थे। इसके अलावा ऐश की टीम में चारिज़ार्ड दोबारा आ सकता है, लेकिन इन्हें मिला के भी ऐश के सिर्फ पांच ही पोकेमॉन होंगे, तो जो छठा पोकेमॉन है वो मेरे हिसाब से कोई बहुत बढ़िया पोकेमॉन भी हो सकता है। तो अगर मैं उसके नाम का अंदाजा ना लगाऊं तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि ऑब्वियसली मैंने फ्यूचर नहीं देखा है। तो यार ये तो बात हो गई ऐश की टीम की। अब हम चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ कि आने वाले स्वॉर्ड एंड शील्ड के एपिसोड्स में क्या होगा। तो जिस टाइम पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उससे पिछले संडे जापान में आया था एपिसोड छब्बीस पोकेमॉन स्वॉर्ड एंड शील्ड का। उस एपिसोड में हमें मैजिकार्प और स्लोकिंग दिखाए गए थे, तो एपिसोड काफी अच्छा था। लेकिन अब बात करते हैं एपिसोड सत्ताईस की। तो एपिसोड सत्ताईस के अंदर हमें देखने को मिलेगा गैलार रीजन का सबसे ताकतवर ट्रेनर लियोन, और उससे हमारे हीरोज यानी ऐश और गो भी मुकाबला कर सकते हैं। बढ़ते हैं एपिसोड अट्ठाईस की तरफ। इस एपिसोड के अंदर हमें सोबल दिखाया जाएगा, जिसको ऐश के पकड़ने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं, क्योंकि सब लोग कह रहे हैं कि ऐश सोबल पकड़ेगा ही पकड़ेगा। तो देखा जाएगा एपिसोड अट्ठाईस में। बढ़ते हैं एपिसोड उनतीस की तरफ। तो एपिसोड उनतीस में हमें यैम्पर की एक मिस्ट्री दिखाई जाएगी, क्योंकि स्वॉर्ड एंड शील्ड में वैसे भी यैम्पर को बहुत कम दिखाया गया है, तो उसके ऊपर तो एक एपिसोड बनता ही है। और ये मैंने एपिसोड्स के बारे में जितना भी बताया ये सब एक ओवरव्यू एक लाइन में था। इन सभी से काफी अच्छा और काफी एंटरटेनिंग एपिसोड हमें देखने को मिलेगा। तो यार इन एपिसोड को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि हमारा ऐश गैलार रीजन में एक चैंपियनशिप लड़ रहा है। तो इस चैंपियनशिप में एक हजार ट्रेनर ने हिस्सा लिया है। तो एक हजार में से भी हमारे ऐश की रैंक आई है नाइन ट्वेंटी वन। तो ये चैंपियनशिप आगे चलती रहेगी, हमारे ऐश की रैंक इंप्रूव होती रहेगी और मेरी इस पे नजर बनी रहेगी। तो अब चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ कि पोकेमॉन स्वॉर्ड एंड शील्ड कैसे देख सकते हैं। मेरे से काफी ज्यादा लोगों ने कमेंट करके पूछा है कि कैसे देखें भाई एपिसोड, कैसे देखें। तो देखो यार, पोकेमॉन स्वॉर्ड एंड शील्ड का हर संडे एक नया एपिसोड आता है, वो भी जापान में शाम को चार बजे, और वो पूरा एपिसोड हमें शाम के पांच बजे तक मिल जाता है। तो आप संडे को चार बजे के बाद कितने भी बजे उस एपिसोड को देख सकते हैं जो संडे को नया आता है। तो एपिसोड देखने के लिए आपको तो इस स्क्रीन पे पांच वेबसाइट की नाम लिखी आ रही हैं, उनमें से आप किसी भी वेबसाइट पे चले जाओ संडे को चार बजे के बाद इन पांचों वेबसाइट पे आपको टॉप पे पोकेमॉन स्वॉर्ड एंड शील्ड का नया एपिसोड मिल जाएगा। या फिर आप वहां पे जाके सर्च कर लेना पोकेमॉन दो हज़ार उन्नीस, आपको दोनों तरीके से मिल जाएगा। या फिर देखो, आप संडे को सीधे चार बजे के बाद यूट्यूब पे आना और यूट्यूब पे सर्च कर देना पोकेमॉन स्वॉर्ड एंड शील्ड और साथ में उसका एपिसोड नंबर जो कि उस संडे को आया है, आपको वहीं पे एपिसोड मिल जाएगा। या फिर थोड़ा सा इंतजार कर लेना, लेकिन यूट्यूब पे आपको छोटी स्क्रीन में देखने को मिलेगा और आपको यूट्यूब और वेबसाइट दोनों ही प्लेटफॉर्म पे जापानीज भाषा में मिलेगा, लेकिन साथ में उसके नीचे इंग्लिश सबटाइटल लिखे हुए आए मिलेंगे। तो अगर आपको हिंदी में देखने का मन है तो आप जापानीज भाषा में हिंदी सबटाइटल के साथ देख सकते हो, मतलब नीचे हिंदी लिखी हुई आएगी। उसकी वेबसाइट का नाम स्क्रीन पे लिखा आ रहा है और वो एपिसोड आपको मंडे तक मिल जाया करेगा। तो मंडे को आप इसकी वेबसाइट खोल के देख सकते हैं। तो भाई लोग, जितने भी तरीके थे एपिसोड देखने के मैंने वो सारे आपको बता दिए हैं। तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आपको कोई सा भी एपिसोड मिस नहीं करना है। हर संडे को आया करेगा और जितने भी एपिसोड आने वाले हैं उनकी डेट ये लिखी है, तो डेट को फॉलो करना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। इस वीडियो का लाइक टारगेट रखते हैं पूरे पाँच हज़ार लाइक्स, और जैसे ही पाँच हज़ार लाइक्स कंप्लीट हो जाते हैं मैं आपको स्वॉर्ड एंड शील्ड के बिल्कुल नए एपिसोड को ब्रेक डाउन करके दूंगा। और अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।